नमस्कार दोस्तो हमारी चैनल पर आपका हारदिक स्वाकत है दोस्तो आज की इस वडियो में मैं आपको एक ऐसे चमतकारी पत्ते के सेवन की विदी के बारे में बताऊँगा दोस्तो यदि आप इस पत्ते का हार रोज सेवन करेंगे तो आपको मरते दम तक सुगर, कोलोस्ट्रोल, मोटापा, हार डिटेक, किसी भी परकार का कोई भी दर्दर नहीं होगा और दोस्तो किड्नी में पत्री की समस्या का भी इससे कारगर कोई इलाज हो नहीं सकता दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं तेजपत्ते की और दोस्तो तेजपत्ते का उपयोग मसालों के रूम में किया जाता है यह आपके घर में जरूर मुझूद होगा तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं इससे होने वाले फाइदों के बारे में उसके बाद आपको बताएंगे इसके सेवन की सही विडी दोस्तो यदि आपको डाइबटीज की समस्य है और आप अपने सुगर लेवल को कंट्रोल करना जहाते हैं तो दोस्तो आपके लिए तेजपत्ता एक कारगर दवा की तरह काम करता है ये आपके sugar level को control करेगा और इस बीमारी से होने वाले complications से आपको बचा कर रखेगा सवसंत अंतर के लिए भी तेजपत्ता बहुत अधिक चमतकारी है दोस्तों तेजपत्ता खाने से खांसी, flu, bronchitis, asthma जैसी सांस से जुड़ी बीमारी उसे आपको तुरंत रहात मिलती है तेजपत्ते के आर्क में anti-inflammatory गुण पाये चाते हैं इसलिए इसी सूजन कम करने में बहुत अधिक मददगार माना जाता है दोस्तों इसके अंदर anti-inflammatory गुण होते हैं जिसके कान यहें दर्द को भी कम करने का काम करता है और अस्थमा जैसी बीमारी का एक कारगर इलाज है यदि सूजन की समस्य है या आप दर्द का इलाज करना चाहाते हैं तब भी दोस्तों आप इसका सेवन कर सकते हैं क्योंकि इसकी पतियों में COX2 नामक अंजायम की गतिविदी को रोकने का गुण पाया जाता है और इस अंजायम के कान सरीर में सूजन बढ़ जाती हैं और बहुत कान होते हैं कि सूजन के कान भी हमें दर्द होता है फंगल इनफेक्शन को दूर करने के कुण भी इसके अंदर पाय जाते हैं क्योंकि ये इसमें एंटी फंगल कुण भरपूर मातरा में होते हैं और इस फंगल इनफेक्शन के काना बहुत रहें कि बेमारियों का सिकार बनते हैं वजन को कम करने यदि आप वजन को कम करना चाहते हैं तब आपको तेज पत्ते का सेवन करना चाहिए तेज पत्ता उन जड़ी बूटियों में सामिल है जो भूग को कंटोल कर सकती है इसके लिए इसका सेवन करने के बाद व्यक्ति अत्रिक कलोरी लेने से बच जाता है और उसका वजन कंट्रोल में बना रहता है किड़नी की समस्याओं से भी बचाओ करता है तेजबत्ता किड़नी और पेसाब की नली में मुझूद पत्री के इलाज में तेजबत्ते के अर्ख का इस्तमाल बहुत अधिक परभावी है यह किड़नी की मासपेशियों को सीधे अराम देने में बहुत अधिक कार कर है इसमें लोरिक एसिड पाया जाता है जो किड़नी की समस्याओं से राहा दिलासकता है दोस्तो इसमें यूरिनरी गुन होते हैं यानि कि इसको लेने के बाद आपका यूरिन जादाता है जिससे कि आपकी बत्री यूरिन के रास्ते बाहर निकल जाती है और इसी से आपकी एक समस्या का और हिलाज होता है आपके सरीर में जो भी गंदे पधार्थ है वो भी आपके सरीर से बाहर निकल जाते हैं और आपका सरीर बिलकुल साफ हो जाता है क्योंकि ये एवांचित चीजों को आपके सरीर से बाहर निकाल देता है दोस्तो कोलोस्टोल और दिल की बिमारियों के लिए जैदी आपकी सिरीर में बैड कोलोस्टोल बड़ा हुआ है और आप उसको कंट्रोल करना चाहते हैं ताकि आपको हार्ट अटेक और हार्ट ब्लोकिज या दिल की बिमारियों का सामना नहीं करना पड़े तो दोस्तो आपके लिए तेजपत्ता एक कारगर दवा है आप तेजपत्ते का परियोग करके हमारे दवारा बताए गई विदी से परियोग करके अपनी स्कोलोस्टोल की समस्या का इलाज कर सकते हैं और दिल के बिमारियों से बचे रह सकते हैं दोस्तो तेजपत्ता हमारी तवचा के लिए भी बहुत अधिक कारग है क्योंकि इसकी essential oil का इस्तमाल बहुत सारे cosmetic समान बनाने जैसे cream, in, साबुन बनाने में किया जाता है यह तवचा को गहराई से साब करता है और दोस्तो आप इस तेजपत्ते का परियोग करके अपने चेहरे को खिला खिला बना सकते हैं बालों के लिए भी गुनकारी है तेजपत्ता दोस्तो बहुत बार क्या होता है कि fungal infection के कारण हमारे बाल तूट जाते हैं और यदि इस वज़े से आपके बाल जढ रहे हैं तो आपको तेजपत्ता का सेवन करना चाहिए क्योंकि इसके anti-fungal गुन आपके इस समस्य से निजात दिला देंगे anti-bacterial गुनों से भरपूर होता है, anti-fungal गुनों से भरपूर होता है तो जो fungal infection के कारण आपके बाल तूटते थे ये उनसे आपको बचा देगा तो दोस्तों आपको तेजपत्ता का सेवन जरूर करना चाहिए यदि आप किसी भी परकार के दर्द का इलाज करना चाहते हैं चाहिए घोटनों का दर्द हो जोडों का दर्द हो किसी भी परकार के हड़ियों को मजबोत बनाना चाहते हैं तो चले अब आपको बताते हैं कि तेजपते का प्रियोग आपने करना कैसे है दोस्तो आपने क्या करना है तीन से चार तेजपते लेने हैं आप तीन लेसकते हैं, चार लेसकते हैं, पांस लेसकते हैं आपने क्या करना है दो गिलास पानी लेकर आग पर उबलने के लिए रखना है अब समय आपने चार तेज पत्ते अच्छी तरह हैं धोकर साप करके इसमें डाल देनी है और दोस्तों आपने इस पानी को तब तक उबालना है जब तक कि ये पानी उबल उबल कर एक कप नह रह जाए यनि किसी भी तरीके से अपने तेज पत्ते का सेवन करना है यदि आप निरोगी बने रहना चाहते हैं और अपने सरीर की बीमारियों का इलाज करना चाहते हैं दोस्तों देर किस बात की है आप भी तेजबते का सेवन सुरू कर दीजी और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना दीजी तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो यदि आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सेयर जरूर कीजी इसके साथ में आप हमारे च